Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो चलिए आज हम करेंगे हिन्दी व्याकरण में वचन का टॉपिक। आसान ही है, इतना टफ नहीं है। तो इसके क्वेश्चन करेंगे तो आप लोगों को ये टॉपिक जो है यह भी आपका कवर हो जाएगा। तो सबसे पहले थोड़ा सा जान लेते हैं वचन क्या होते हैं। यदि पूछ लिया जाए कि वचन का क्या अर्थ होता है तो हिन्दी व्याकरण में वचन का अर्थ क्या होता है, संख्या होता है, जिसमें किसी विकारी शब्द की संख्या का बोध होता है उसे क्या कहेंगे, वचन कहेंगे। अब ये विकारी शब्द क्या होते हैं यदि नहीं पता है किसी को तो देखिए शब्द में दो होते हैं प्रकार के, विकारी और अविकारी। विकारी कौन से होते हैं, जैसे संज्ञा है, सर्वनाम है, क्रिया है, विशेषण है, ये सभी विकारी शब्द होते हैं। इनमें लिंग, वचन, कारक इनके अनुसार यहाँ परिवर्तन होता है। और अविकारी शब्द क्या होते हैं, जो हम अव्यय पढ़ते हैं, जैसे क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक, विस्मयादि बोधक, ठीक है। तो यहाँ हम केवल बात कर रहे हैं वचन की। तो वचन क्या होते हैं, जिससे किसी विकारी शब्द की संख्या का बोध हो उन्हें वचन कहते हैं। वचन दो टाइप के होते हैं, एक वचन और बहुवचन, तो जो कि सभी जानते हैं। जिस शब्द में किसी व्यक्ति या वस्तु की संख्या एक होने का पता चले तो एक वचन, यदि एक से अधिक होने का पता चले तो बहुवचन, ठीक है। तो कई बार इनकी डेफिनेशन से भी क्वेश्चन आ जाता है, तो एक से अधिक होने का पता चले, ऐसे नहीं कि एक या दो होने का पता चले, एक से अधिक होने की संख्या का पता चले तो उसे क्या कहेंगे, बहुवचन कहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, देखिए निम्न में से कौन से वाक्य में बहुवचन सही प्रयुक्त हुआ है। गायें घास खाती हैं, गाँव घास खाती हैं, गायों घास खाती हैं या गाय घास खाती है। तो यहाँ पर कौन से वाक्य में बहुवचन सही प्रयुक्त हुआ है? तो यहाँ पर जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, यहाँ आंसर रहेगा, फटाफट से देखिए आंसर रहेगा बहुवचन गाय का क्या होगा, गायें, गायें घास खाती हैं। प्रत्येक शब्द का प्रयोग सदैव होता है, एक वचन में, बहुवचन में, अ व ब दोनों या इनमें से कोई नहीं। ये सभी प्रश्न जो हैं ये आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं। प्रत्येक शब्द का प्रयोग सदैव होता है।
तो प्रत्येक यदि हम इसके टुकड़े करते हैं तो क्या पता लगता है? प्रतिधन एक, ठीक है। तो अब अब तो बहुत आसान हो गया कि इस शब्द का प्रयोग सदैव कहाँ होगा? बहुवचन में होगा, दोनों में होगा या इनमें से कोई नहीं? तो बिल्कुल ये होगा एक वचन में प्रयोग, ठीक है। इसी को वाक्य में प्रयोग करके देखिए, प्रत्येक लड़का यहाँ पर आ जाए, तो प्रति और एक, यानी एक लड़के को बुलाया जा रहा है, हर एक लड़के को बुलाया जा रहा है, तो क्या है ये हमेशा एक वचन में प्रयोग होगा। इनमें से कौन सा शब्द बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है, यानी एक वचन में वो नहीं प्रयुक्त होता? ओठ, अक्षत, प्राण या उपरोक्त सभी। तो अक्षत मतलब चावल, ओठ, अक्षत और प्राण, इनमें से कौन सा ऐसा है जिनका प्रयोग हमेशा केवल बहुवचन में ही होगा? तो सोचिए इसमें से आपका आंसर जो है वो क्या रहने वाला है। तो चलिए आप लोगों ने आंसर जो है वो खोज लिया होगा। यहाँ पर आंसर रहेगा उपरोक्त सभी, ये सभी केवल बहुवचन में ही प्रयुक्त होते हैं, ठीक है। वाक्य में प्रयोग करके देखें, प्राण निकल गया नहीं होते, क्या होता है? प्राण निकल गए, तो बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है। अक्षत वहां रखे हैं, उठाकर लाओ, ठीक है। ओठ काले हैं, ओठ लाल हैं, ठीक है। तो ये तीनों ही जो हैं वो क्या हैं? बहुवचन में प्रयुक्त तो होते हैं। बहुवचन कहते हैं किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से बहु का बोध हो, शब्द के जिस रूप से वस्तु या प्राणियों की संख्या का बोध हो, शब्द के जिस रूप से किसी की जाति का बोध हो, या शब्द के जिस रूप से एक से अधिक व्यक्तियों, वस्तुओं आदि का बोध हो। तो यहाँ बहुवचन किसे कहेंगे? मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में ही एक वचन और बहुवचन दोनों की डेफिनेशन बताई थी। तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि बहुवचन जो है शब्द के जिस रूप से बहु का बोध हो, ठीक है, बहुत बहुत का बोध होता है। शब्द के जिस रूप से वस्तु प्राणियों की संख्या का बोध हो, यह भी अधूरी ही बात है। शब्द के जिस रूप से किसी की जाति का बोध हो, जाति का तो यहाँ कोई भी मतलब नहीं है। आंसर रहेगा ऑप्शन डी, जहां पर जिस शब्द से किसी व्यक्ति या वस्तु की संख्या एक से अधिक होने का पता चले तो क्या कहेंगे उसे? बहुवचन कहेंगे, ठीक है। जैसे लड़के खेल रहे हैं, खिलौने टूट गए हैं, ये पुस्तकें मेरी हैं, ये सभी क्या हैं? बहुवचन में।
नारी शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? नारी, नारियाँ, नारियों या नारियाँ। तो यहाँ पर देखिए नारी शब्द जो है उसका बहुवचन क्या होगा? जिस शब्द के अंत में ईकारांत आए तो वह ईकारांत जो है वह किसमें बदलेगा? वो बदलेगा इया में। ठीक है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन और डी ऑप्शन इन दोनों में ही इया लगा हुआ है, लेकिन हमें पता है कि जैसे ही नारी में इया प्रत्यय लगता है जो बड़ी ई की मात्रा है वो किसमें बदल जाएगी? छोटी में। ठीक है, क्या बन जाएगा? नारियाँ। इसी तरीके से और भी यदि शब्द बनाएँ तो क्या बनेंगे? जैसे नदी, बड़ी की मात्रा है तो नदियाँ, खिड़की, खिड़कियाँ, स्त्री, स्त्रियाँ, ठीक है, लड़की, लड़कियाँ, इस तरीके से। साधु शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा? साधुओं, साधुएँ, साधु या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आंसर जो है क्या रहेगा? यहाँ पर आंसर जो है रहेगा साधु का साधुओं। ठीक है, चलिए, आगरा का बहुवचन क्या होगा? आगरे, आगरों, आगरें या बहुवचन नहीं होगा। ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो आगरा का बहुवचन क्या होगा? तो यहाँ पर बिल्कुल आगरा है, दिल्ली है, जयपुर है, तो इनका बहुवचन नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एट, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सदा बहुवचन में प्रयुक्त होता है? शिशु, साधु, पुस्तक या प्राण। इनमें से कौन सा शब्द बहुवचन में प्रयुक्त होता है? तो सोचिए इसमें से आंसर जो है वो आप क्या लगाएँगे।
तो यहाँ पर बी ऑप्शन में देखिए, साधु में ध के नीचे छोटी ऊ की मात्रा लगेगी, इस चीज को भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। कौन सा शब्द सदा बहुवचन में प्रयुक्त होगा? तो शिशु का शिशुओं बनता है, यानी एक वचन बहुवचन दोनों है। साधु का साधुओं हमने देख लिया। पुस्तक का पुस्तकें बनता है, यानी इसके भी एक वचन बहुवचन दोनों हैं। लेकिन प्राण का प्राणों नहीं होता है, और प्राण जो है वह वाक्य में प्रयोग करके देखेंगे तो प्राण निकल गए, तो ये हमेशा बहुवचन में ही प्रयुक्त होगा। आंसर रहेगा ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से नित्य एक वचन शब्द कौन सा नहीं है? भीड़, पुलिस, वर्षा या कपड़ा। तो ये भी पहले आप इनको बदल कर देखें इनका बहुवचन, यदि नहीं आए तब इनको वाक्य में प्रयोग करके देखें। तो इनमें नित्य यानी हमेशा एक वचन शब्द कौन सा नहीं होगा? इसका अर्थ क्या पूछा है? यहाँ पर ये पूछा है कि कोई तीन जो हैं वो हमेशा एक वचन में ही प्रयोग में आएँगे, लेकिन एक जो है वह हमेशा एक वचन में प्रयोग में नहीं आएगा, यानी या एक वचन भी हो सकता है, बहुवचन भी हो सकता है और केवल बहुवचन भी हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए आंसर रहेगा कपड़ा। कपड़ा जो है इसका एक वचन भी है कपड़ा, और इसका बहुवचन कपड़े होगा। तो यहाँ पर भीड़ जो है वह नित्य एक वचन है, वो क्यों है? भीड़ आ गई, ठीक है, और भीड़ का भीड़ों नहीं होता। पुलिस का पुलिसों नहीं होता, पुलिस आ गई, वो भी क्या होगा? एक वचन। वर्षा, वर्षा भी वर्षाओं नहीं होता है, वर्षा का क्या होता है? केवल वर्षा ही रहता है, ठीक है। तो ये चीज जो है वो आपको बहुत अच्छे से आनी चाहिए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, कौन सा शब्द सदैव बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है? ऑप्शन है घर, हस्ताक्षर, परिंदे या गाड़ियाँ। कौन सा शब्द सदैव बहुवचन में ही प्रयुक्त होता है? तो बिल्कुल अभी जैसे बताया था मैंने आपको कि घर एक वचन है, बहुत सारे हो जाएँगे तो घरों बन जाएगा।
परिंदे बहुवचन है, इसका एक वचन परिंदा होता है। गाड़ी एक वचन, उसका बहुवचन गाड़ियाँ होता है, ठीक है। तो इन तीनों के तो क्या है, एक वचन और बहुवचन दोनों ही है। लेकिन हस्ताक्षर का हस्ताक्षरों नहीं होता है। हस्ताक्षर क्या है, हमेशा बहुवचन में प्रयुक्त होगा, हस्ताक्षर कर दिए, ठीक है। प्रधानमंत्री ने हस्ताक्षर कर दिए, प्रधानमंत्री एक ही हैं लेकिन उन्होंने क्या किया, हस्ताक्षर कर दिए। तो यह शब्द जो है वह बहुवचन में ही प्रयुक्त होगा हमेशा। आंसर है बी। वर्षा शब्द का उचित बहुवचन चुनिए। वर्षाएँ, वर्षाओं, वर्षा या वर्षागण। तो देखिए ये तो अभी मैंने आपको बताया ही था, वर्षा शब्द का उचित बहुवचन जो है क्या रहेगा, वर्षा ही रहेगा, ठीक है। चलिए तो कल के लिए टॉपिक रहेगा, सभी लोग unit-1 में ही, चाहे language 1 का हो language 2 का हो, सभी लोग अव्यय पढ़कर आएँगे, उसके क्वेश्चन जो है वो हम कल करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.